हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Knowledge provider में। दोस्तों आज जो है हम लोग इतिहास के पहले चैप्टर, ठीक है, भारतीय इतिहास के कुछ विषय के सारे ऑब्जेक्टिव्स के बारे में जो है चर्चा करने वाले हैं। और इसके बारे में जो है हम लोग आज देखते हैं इस चैप्टर से जितने भी ऑब्जेक्टिव बन पड़ते हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको जो है हम लोग इस विस्तार से डील कर लेंगे, ठीक है। और आज का जो क्वेश्चन है ना उसको पूरा एंड तक देखिएगा, ठीक है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ना ये बिल्कुल एग्जाम के लेवल से मैच करता है, तो इसको जो है एंड तक देखिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे देखिए चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, चार ऑप्शंस हैं और इसमें से जो है मिलान करके और जो सही ऑप्शन होगा मेरा उसमें टिक मारना है। तो चलिए यहाँ देखते हैं क्या हो जाएगा आंसर। हड़प्पा, हड़प्पा कहाँ पे है? तो हड़प्पा हो जाएगा आपका पंजाब के पास। चलिए हड़प्पा कहाँ हो जाएगा? पंजाब के पास। उसके बाद चलिए कलीबंगा पूछ रहा है, कलीबंगा कहाँ हो जाएगा आपका? कलीबंगा राजस्थान में पड़ता है। चलिए मोहनजोदारो, मोहनजोदारो सिंध पाकिस्तान। और उसके बाद है सूत कांगेंडोर, ठीक है, सूत का गेंडोर कहाँ पड़ेगा? सूत का गेंडोर आपका मकरान तट पर, यानी कि पाकिस्तानी ईरानी सीमा के आसपास। चलिए तो मेरा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे? सही ऑप्शन है ए का चार, बी का एक और सी का हो जाएगा अपना दो और डी का तीन। तो चार एक दो तीन। चलिए देखते हैं, चार एक चार एक दो तीन, यानी कि अपना सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? क। चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। ए हड़प्पा वर्तमान स्थिति से, हड़प्पा सभ्यता और वर्तमान स्थिति से संबंधित स्थल, मतलब ये जो स्थल दे रहे हैं वो वर्तमान में ये सब स्थल जो हड़प्पा सभ्यता के थे वो अब कहाँ पड़ते हैं, तो यहाँ पे ये पूछ रहा है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है आंसर। मोहनजोदारो, ठीक है, तो मोहनजोदारो कहाँ हो जाएगा यहाँ पे? चलिए पाकिस्तान के लरकाना और आ, तो यहाँ पे अपना सही ऑप्शन मोहनजोदारो अभी मैंने बताया कहाँ पड़ता है, मकराना या लरकाना सिंध, ठीक है। चलिए और उसके बाद जो है सुतका गेंडोर पूछ रहा है, तो फिर से मकानी सीमा मकरान के तट पाकिस्तान ईरान सीमा के आसपास। और लोथल, तो लोथल अभी कहाँ पर, लोथल आपका पड़ता है अभी कहाँ बताया, कालीबंगा के आसपास, यानी कि राजस्थान। और बनवाली, बनवाली कहाँ पड़ता है दोस्तों? तो बनवाली आपका पड़ता है हरियाणा में। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए तो ए का दो, बी का एक, तीन, सी का पाँच और डी का तीन, यानी कि दो एक पाँच तीन।
दो एक पाँच, दोस्तों लोथल जो है गुजरात में पड़ता है, ठीक है, तो दो, दो एक, दो एक चार तीन, ठीक है, तो यहाँ पे दो एक चार तीन क्या आंसर देखिए तो दो, दो एक चार तीन, यानी कि आंसर, आंसर हो जाएगा बी। चलिए नेक्स्ट देखिए, हड़प्पा सभ्यता की लिपि में ए चित्रों एवं प्रतीकों का प्रयोग किया जाता है, बी इससे अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, सी बाएँ से दाएँ लिखी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा, पर, हड़प्पा सभ्यता में चित्र और प्रतीक मिला है, कई सारी कांस्य प्रतिमाएँ मिली हैं, ठीक है, बहुत सारे चित्र मिले हैं, यहाँ तक कि कई सारे सील, सील के पत्थर मिले हैं, ठीक है, तो जिस पर सांड का चित्र बना हुआ है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। उसमें है अभी तक पढ़ा नहीं जा सका, बिल्कुल सही बात है। बाएँ से दाएँ लिखी जाती थी, नहीं यार, बाएँ से दाएँ नहीं लिखी जाती थी, ठीक है। तो चलिए अपना ऑप्शन क्या सही हो जाएगा, ए। चलिए नेक्स्ट देखिए, सिंधु सभ्यता के निवासियों द्वारा निम्न में से किन खाद्यान्नों का उत्पादन किया जाता था? तो चलिए सबसे पहले उन्होंने क्या उपजाया था, गेहूँ, ठीक है, उसके बाद क्या उपजाया, जौ, उसके बाद गेहूँ, और उसके बाद कपास भी उगाना सीखे और मटर भी, यानी कि सारे ऑप्शन सही हैं यहाँ पे। लेकिन और यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, सबसे पहले उन्होंने जौ उपजाया था, ठीक है, और पूछा खाए जाने वाले फसल तो गेहूँ, और सबसे ज़्यादा पहले उपजाया क्या किसने क्या था हड़प्पा सभ्यता में, जौ। चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्न कालों को सही क्रम में समायोजित करिए। ए नवपाषाण काल, बी पुरा पाषाण काल, सी मध्य पाषाण काल और डी ताम्र पाषाण काल। चलिए तो यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग क्या हो जाएगा। तो सबसे पहला जो है पूरा पाषाण काल, ठीक है, पाषाण काल को तीन भागों में हम लोग बांटे थे, उसमें से सबसे पहला क्या था, पूरा पाषाण काल, ठीक है, इसका जो ईस्वी था वो पचास लाख ईसा पूर्व से दस लाख तक था, तो ये हो जाएगा। उसके बाद क्या है, मध्य पाषाण काल हो जाएगा, मध्य पाषाण काल दस से ढाई हजार, ढाई, दस हज़ार से ढाई हज़ार तक आ, हो गया। उसके बाद नव पाषाण काल, और फिर माफ़ कीजिएगा, उसके बाद जो है आपका हाँ नव पाषाण काल और फिर ताम्र पाषाण काल, जिसमें तांबा वगैरह आ गया था। तो यहाँ पे अपना सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, दो तीन एक चार, दो तीन चार एक, दो तीन एक चार। तो यहाँ पे सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी। चलिए नेक्स्ट देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी की हड़प्पा सभ्यता से समृद्ध प्राचीन लोगों के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? ए वह कताई के लिए तकुआ चक्री का प्रयोग करते थे, नहीं।
वह नव बिल्कुल देखिए यहाँ पे पूछ रहा है नहीं, तो हमेशा नहीं वाले क्वेश्चन को अंडरलाइन कर लिया कीजिए, ठीक है। तो बिल्कुल करते थे नवनिर्माण, तो हड़प्पा सभ्यता में लोग सीख रहे थे नया निर्माण करना, और वे धातु मुद्रा धातु का प्रयोग किया करते थे, तो ये गलत है, मुद्रा धातु का प्रयोग नहीं होता था वहाँ पे, जो है सामान सामान के बदले सामान, ठीक है। जैसे गांव घर में होता है ना कि तुम मुझे एक लीटर दूध दे दो, मैं तुम्हें दो लीटर दूध दे दूंगा, ठीक है, इस तरह से जो है सामान का जो है विनिमय होता था, मुद्रा का प्रयोग नहीं होता था, ठीक है। तो सही ऑप्शन, सही यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी। चलिए नेक्स्ट देखिए, हड़प्पा सभ्यता को किस हड़प्पा सभ्यता किस नाम से प्रसिद्ध है? तो हड़प्पा सभ्यता को जो है सिंधु घाटी की सभ्यता भी कही जाती है, ठीक है। चलिए, मोहनजोदाड़ो शहर था, लोथल भी एक शहर था। चलिए नेक्स्ट देखिए, सर्वप्रथम घोड़े के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में कहाँ मिले हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता में शुद्ध सुरकोटदा में जो है मिला है घोड़ा का अवशेष। चलिए, सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी, और ये याद रखिएगा 1921 में किए थे, ठीक है। और दोस्तों एक चीज़ और बताऊं, ठीक है, यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ आप लोगों को हड़प्पा सभ्यता के बारे में। यहाँ पे जो है ना तीन पाँच का नियम था। क्या था? तीन पाँच का नियम, यानी कि या तो तीन नर कंकाल को एक साथ दफनाया जाता था या पांच कपल्स को, ठीक है, पांच युग्म, हिंदी में कहें तो युग्म या इंग्लिश में कपल, ठीक है, पांच कपल यानी कि स्त्री और पुरुष एक कपल होता है, तो पांच कपल को एक साथ दफनाया जाता था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ष हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई थी? तो अभी मैंने बताया हड़प्पा सभ्यता का खोज दयाराम साहनी 1921 में किए थे। चलिए नेक्स्ट देखिए, मोहनजोदारो को और किस नाम से जाना जाता है? तो मोहनजोदड़ो का अर्थ ही होता है मृतकों का टीला, ठीक है, मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला। चलिए नेक्स्ट देखिए, हड़प्पा सभ्यता सभ्यता में देखिए दोस्तों ये जो है आपका जो है लास्ट क्वेश्चन है। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को अगर पहली बार देख रहे हो, और अपने दोस्तों को शेयर करो, ठीक है। नई नया चैनल है तो थोड़ा सा चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखिए, हड़प्पा सभ्यता के मिट, लोग मिट्टी के बर्तनों पर किस रंग का प्रयोग किया करते थे? ठीक है, तो मिट्टी पे जो है वो लोग लाल रंग का उपयोग किया करते थे। और दोस्तों यहाँ पे ये एक इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ आप लोगों को ये बता देता हूँ कि ये लाल रंग इतने पक्के हैं कि इतने हज़ारों वर्ष लाखों वर्ष बाद भी अभी जो बर्तन मिले हैं उनके कलर अभी भी वैसे के वैसे ही हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुए हैं। तो सोचो उस समय के लोग, उस समय का साइंस अभी के साइंस से कितना आगे था, ठीक है। तो चलिए तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you.